हलो तोस्तों मेरा नाम है संदीप और चानल का नाम है टेकवानी आज हम बात करने वाले हैं बेस्ट मोबाइल अंडर 15,000 रुपीज ये जो रेंज है वो सबसे ज़्यादा होट रहती है अगर मोबाइल की रेंज की वारे में बात करता हूँ तो 15,000 की रेंज में सबसे ज़्यादा जो है मोबाइल कंपनीज भी कॉंशिस रहते हैं मोबाइल बनाते वक्त और डिमांड भी इस रेंज के दे सबसे ज़्यादा रहने वाली है लेकिन आज जो वीडियो में बना रहा हूँ आज तक जितने भी मैने वीडियोज बनाए है best mobile under 15,000K, सबसे ज़्यादा best video होने वाला है, क्योंकि अब की बारी जैसे mobile आए है 15,000 के range में, आज से पहले ऐसे mobile नहीं आए थे, कमाल की specification मतले की flagship level की specification जो है आचुकी है, इस range के अंदर camera sensor कमाल के होते हैं, 48MP तक के camera जो है आचुके है, 15,000 से नीचे की range बिना वक्त गवाई सबसे पहले बात करता हूँ, Redmi Note 7 Pro के बारे में, जिसके अंदर Sonica IMX586 का sensor लगा हुआ है, रियल में 48MP का जो camera support आपको दे देता है, बात करते हैं, पूरी specification के बारे में, बात करूँआ 13,900 इंडियानों रुपेले model के बारे में, जो 4GB RAM और 64GB storage के साथ आता है, इसका एक दू इंडियानों रुपेले model के बारे में, तो उसके specification में आपको बतायता हूँ, 675 मतले कि जो snapdrung का processor उसके साहती आता है, 612 का Adreno का GPU आपको देखने को मिल जागा है, इसके अंदर 2 GHz की frequency पे चलता है, और 11 nanometer की technology बनावा है, प्रसेसर कमाल का आपको performance देगा, शायद आप PUBG ख काफी अथी है, अगर camera की बात करते हैं, तो 48 megapixel प्लस 5 megapixel का आपको rear camera देखने को मिलेगा, जो की एक next level की pictures आपकी लेने वाले है, Sony का IMX586 का sensor इसके साथ है, और ये F1.79 की aperture पे चलता है, तो night में भी आपको काफी अच्छी picture ये लेके देदेगा, और selfie के बात करते हैं, 13 megapixel कि आपको selfie मिलने वाले है, तो selfie भी काफी अच्छी होने वाले है, 4000 mH की battery आपको देखने हो मिल जाएगी, और type C का आपको USB support मिलने वाला है, 10 watt का charger आपको box के अंदर मिलेगा, 5 watt और 2 ampere का, लेकिन ये quick charge 4 को भी support करता है, और USB C है तो definitely advantage आपको मिल जाएगी, एक चीज़ मै Android 10 और Android 9 Pie का support आपको देखने हो मिल जाएगा, एक complete phone है, 13,9900 पर के अंदर, जो टकर देता है, 20,000 की configuration वाले phone को, तो एक इसकी दिक्कत है कि एक तो इसके अंदर hybrid SIM slot है, तो आज की तारिक में सभी लोग Gio का SIM इस्तेमाल करते हैं, तो साथ में एक दूसरा SIM इस्तेमाल करते ह है, तो definitely इस phone के लिए आप जा सकते है, दूसरे अगर मैं phone की बात करता हूँ, तो वो है इसका दंदार competitor, और दंदार नहीं, जानदार, शांदार competitor में आपका हूँगा, क्योंकि definitely one of the best phone है, 15,000 की range के अंदर, जी हाँ, बिल्कुल ठीक सोचे है, आप Realme 3 Pro के बारे में बात क अगर 845 का जो प्रोसेसर है, वो चाहे पिछले साल लॉंच हुआ हूँ, लेकिन वो आज भी 710 से बेटर होगा, तो अगर MI वाले ऐसे जूट भला दते हैं, कि 600 पिचितर जो है, वो latest प्रोसेसर है, 710 तो पिचले साल लॉंच हुआ था, लेकिन 700 सीरीस का प्रोसेसर है, और डीटेल में अगर आप बोलेंगे तो मैं वीडियो बना दूँगा, लेकिन आप ये समझके चलिए, चाहे वो नेक टो नेक चल रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा 710 जो ऊपर चला जाता है, तो प्रोसेसर जो है, वो Realme 3 Pro के अंदर आपको थोड़ा सा वेटर देखने हो मिल ज सोरज के बारे में, जो कि 13,9900 पेक आपको मिल जाएगा, इसके अंदर आपको 16 Megapixel प्लस 5 Megapixel का rear camera देखने हो मिल जाता है, 16 Megapixel जो camera है वो 1.7 के अपारचर पर चलता है, तो कमाल धमाल आपकी फोटोज आने वाली है, साथ में क्रोमा एफेक्टर नों ने दिया है, तो कलर इसको काफी बूस्ट कर देता है, तो वो पिच्छस भी आपकी काफी अच्छी आ जाएगी, और सेल्फी के अगर बात करते हैं, तो डेफिनेटली आपकी बेस्ट सेल्फी आने वाली है, 25 Megapixel camera इनों ने सेल्फी में लगा दिया है, तो डेफिनेटली सेल्फी तो आपकी द इन दब बॉक्स आपको वूक चार्जर मिलने वाला है, मतलब वूक 3.0 को सपोर्ट करता है, फोन बहुत ही जबरज़स्त ये चीज़ है, आप लोग ये मानके चलिए कि वन प्लस अगर शुरुआत में हिट हुआ था इंडिया के अंदर, तो सबसे बड़ा रीजन उसका ड और शुरुम में जाते हैं, नाते हैं, बाहर निकलते हैं और पूरे दिन का उनका फोन चार्ज आता है, तो सेम फेसिलिटी आपको मिलने वाले हैं, रियलमी 3 प्रो के अंदर काफी ज़्यादा एडिक्टिव ये चीज़ होती है, और एक बार ही आप इसको यूज करना शु पर आपको मिलेगा, तो वो अगर आपको in the box मिल रहा है, तो डेफिनिटली काफी अच्छी बात है, जो अच्छी बात नहीं है, वो मैं आपको बतायता हूँ, जो पीछे जो प्लास्टिक बैक आपको मिल रहा है, डेफिनिटली वो कहीं ना कहीं आपको अगर Redmi Note 7 Pro से में compare क करते हैं, तो यह अब आपको decide करना है, अगर आप प्लास्टिक बोडी में खुश है, तो आप Realme 3 Pro के लिए जा सकते हैं, अगर आपको थोड़ा सा finishing अच्छी चाहिए, थोड़ा सा premium लुक चाहिए, glass body design चाहिए, तो आप Redmi Note 7 Pro के लिए जा सकते हैं, दोनों ही phone कमाल दमान है काफी neck to neck है, अगर आप बोलेंगी तो मैं comparison कर दूँगा, और हम next phone के बारे में बात करते हैं, जो है Samsung का Galaxy M30 और कमाल का iPhone X 6.4 इंचिस के full HD display के साथ आपको मिलता है, और इस अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, साथ ही 15W का fast charger in the box आपको देखने को मिलता है जो की 14,999 पर आपको online मिल जाएगा, आचा दोस्तों अगर आपको कोई भी phone को search करने में दिक्कत होती है, तो मैं नीचे description में उसका link दे रहा हूँ, आप click करके सीधा redirect हो सकते हैं, और उस phone को buy कर सकते हैं, Redmi Note 7 Pro के बारे में नहीं कह सकता हूँ यार, असानी से नहीं मिलता है बट link तो मैं नीचे आपको दे ही दूँगा, so Samsung Galaxy M30 के अंदर आपको triple rear camera देखने को मिल जाता है, जो की काफी काम आता है, जब मैंने देखा कि wide angle इनका बहुत अच्छा है, 13 megapixel का आपको एक camera देखने को मिलेका चाहती, 5 megapixel का आपको ultra wide lens देखने को मिलने वाला है, और दीस आपको ये निराज नहीं करेगा, काफी अच्छी performance आपको लाके देगा, phone की build quality काफी अच्छी है, fingerprint scanner सा काफी faster टच करते ही unlock हो जाता है, और face unlock भी काफी safe है, तो आप इस चीस को देख लीजेगा, काफी अच्छा ही phone है, 14,900 पे के अंदर triple slot इसमें दर आपको देखने हो मि कर सकते हैं, तो relevant आपको performance देखने हो मिल जागी, दोनों का लगबग equal सा performance है, तो अगर क्योंकि कई लोग ऐसा बोलते है कि snapdragon से अगर compare का है, तो कौन से वाले model से compare कर सकते है, तो आप 660 से इसे compare कर सकते है, 14,900 पे के अंदर आपको मिल जागा, Amazon के अंदर link में नीचे दे र इन्होंने use किया है, 2.36 gigahertz frequency पे काम करता है, बहुत ही कमाल का ये phone है, और 14,900 पे के अंदर मिल रहा है, जो बहुत अच्छी deal है, आप इस phone के लिए जा सकते हैं, इस phone के दर आपको 6.3 inch की full HD plus display देखने को मिलेगा, जो की 1080 pixel पे चलती है, मैं बात कर रहा हूं, 4GB RAM और 64GB storage व मिलेगी, लेकिन जो Kirin का processor 970 वो इतना battery efficient है कि 3750 mh की battery, आपकी 4000 mh battery जो normal दूसरे phone हो में होती है, उससे ज़्यादा आपको battery backup देने वाला है, यह मैं आपको surety दे रहा हूं, क्योंकि मैं जानता हूं, मैंने Honor के phone जो यूज़ करें है, बहुत ही battery efficient ये phone होते हैं और बहुत दे देंगे, साथ ही gaming के अंदर ये heat नहीं करते हैं phone, तो अगर आप gaming वगर का शोग रखते हैं, तो definitely Honor Play is a very good option, और ये phone देखने में कफी stylish look देता है, क्योंकि glass body architecture इनका बना हुआ है, तो देखने में बहुत stylish है, camera बहुत अच्छा है, performance बहुत अच्छी है, क्योंकि flagship level का processor देखने में मिल जाता है, तो phone overall बहुत ही अच्छा है, 15,000 के budget में अगर आपका जाता है, तो Honor के लिए आप इसके लिए जा सकते हैं, हम move on करते हैं, अपने next phone की तरफ, दोस्तों अगले अगर में phone की बात करों, तो मेरा one of the favorite phone है, Honor का 8X, और बहुत अच्छा phone है, बहुत ही मिलता है, जो की 1080 पिक्सल पर चलता है, 20 Megapixel प्लस 2 Megapixel का rear camera देखने को मिलेगा, जो की 2 Megapixel का depth sensing के लिए, बुके effect के लिए आता है, साथ में आपको 16 Megapixel का selfie camera देखने को मिल जाएगा, 3750 MH की battery देखने को मिलती है, साथ ही EMUI 8.2, आपको version देखने को मिलेगा, जो की इनका ख काफी अच्छी buy है, मैं personally आपको recommend कर सकता हूँ, अगर आप इस phone के लिए जाते तो आपने राशनी होएंगे, लेकिन market के अंदर इतने जबरदस competition आजी तारी में चल रहा है, खास कर ये दो phone जो Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro है, हाला कि personally मुझे Samsung का M30 phone भी काफी पसंद आया है, और Honor का play ज होती है, तो उसमें मिल जाए, तो उसमें ले जीजिएगा, दोनों इस phone कामाल के है, Realme और Redmi, Samsung brand अपने आप में बहुत जबरदस था है, और Honor phone के बारे में अगर आपको थोड़ा सा भी शक हो, तो मैं बता दूँ, Honor is a sub brand of Huawei, and Huawei इतना बड़ा brand है, जो कि Apple की बाद दूसरे न तो प्रसेसर की फेक्टरी लगाने में ही बहुत कई लाग करोड रुपे का खर्चा आ जाता है, तो डेफिनिटली Huawei is a very big brand, तो आप, और कई लोगों ने कॉपी किया है, अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको वीडियो पसंद आ है, तो लाइक ज़रू कर कि भाता है, यह कि लोगों आपको और की कि खिर्वाने में तो लगब कि द french कर दो भीडियो घुट को रैक पुरेए